नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel BCS basic physics में। और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कक्षा 11 का टॉपिक कोणीय त्वरण और रेखीय त्वरण में संबंध। दोस्तों, हम एनसीईआरटी की जो पाठ्य पुस्तक है उसके सेवेंथ चैप्टर कणों के निकाय एवं घूर्णन गति से संबंधित टॉपिक्स देख रहे हैं और उसमें आज का जो हमारा टॉपिक है वो है अल्फा और ए में संबंध। देखिए दोस्तों, हम एक relation जानते हैं, कोणीय वेग तथा रेखीय वेग में संबंध हम जानते हैं, क्या संबंध होता है, इससे संबंधित हमने वीडियो बना दिया है और उस संबंध को आप देख सकते हैं, उसकी लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है दोस्तों। तो आप देखिए यहां से हमारे पास में हम कौन सा relation जानते हैं, v बराबर जानते हैं ओमेगा r, v बराबर जानते हैं ओमेगा r। यह है रेखीय वेग, रेखीय वेग तो है ओमेगा, सॉरी रेखीय वेग तो है v, व कोणीय वेग में संबंध, कोणीय वेग जो कि ओमेगा है में संबंध, दोनों के बीच में हम एक relation जानते हैं, v बराबर होता है ओमेगा r। अब देखिए आप क्या करेंगे, उपरोक्त समीकरण का, उपरोक्त समीकरण का t के सापेक्ष, t के सापेक्ष अवकलन करने पर, उपरोक्त समीकरण का हम t के रेस्पेक्ट क्या कर देंगे, अवकलन कर देंगे, तो हमारे पास में क्या आएगा, dv by D T बराबर d by d t omega into r. या इसको आप सदिश रूप में लिखें तो दोस्तों सदिश रूप में भी इसको पुट किया जा सकता है, v vector equal to omega vector cross r vector, जो हमने अब इससे पहले जो वीडियो बनाया है उसमें आप लोगों के सामने रखा है। आप चाहें तो इस फॉर्म में भी इसको पुट कर सकते हैं। यहां से आप देखेंगे dv by D T, यहां से एक बार एक राशि को बाहर ले लेंगे, दूसरी राशि को डिफ्रेंशिएट कर देंगे, फिर एक राशि को हम क्या कर देंगे, बाहर ले लेंगे और दूसरी राशि को डिफ्रेंशिएट कर देंगे। घूर्णन गति में जो dr by D T है वो चेंज नहीं होता, इसलिए ये जीरो हो जाएगा। और dv by D T यह है वेग में परिवर्तन की दर, जिसको हम त्वरण कहते हैं, रेखीय त्वरण कहलाता है ये दोस्तों, रेखीय त्वरण कहलाता है। और d omega by D T है, ये है कोणीय वेग में परिवर्तन की दर, जिसको हम अल्फा कहते हैं, जिसे कोणीय त्वरण कहते हैं, जिसे तो कोणीय त्वरण कहा जाता है दोस्तों। तो इसके स्थान पर हम अल्फा पुट कर देंगे, ये जीरो हो ही जाएगा और ये हमारे पास में आ गया ए। तो ए बराबर हमारे पास में आ गया है दोस्तों अल्फा इंटू आर। तो ये relation होता है हमारे पास में कोणीय त्वरण अल्फा तथा रेखीय त्वरण ए के मध्य। यदि आप इन दोनों को सदिश रूप में लिखना चाहें तो उसी प्रकार से ही देखिए ए वेक्टर बराबर alpha vector cross R vector भी आप इसे पुट कर सकते हैं दोस्तों। अब हम घूर्णन गति से संबंधित गति के समीकरण देखेंगे। तो अब आप देखिए दृढ़ पिंड के लिए, दृढ़ पिंड के लिए घूर्णन गति के समीकरण, घूर्णन गति के समीकरण, दृढ़ पिंड के लिए घूर्णन गति के जो समीकरण है वो क्या हो जाएंगे। पहले हम आपको गति के समीकरणों से अवगत करवा दें। ये जो गति के समीकरण होते हैं उसमें एक तो होता है u जो कि होता है प्रारंभिक वेग। हम स्थानांतरीय गति से संबंधित गति के समीकरण आप लोगों के सामने रखेंगे। उससे पहले उसमें आने वाले जो पद हैं उनके बारे में बता रहा हूं। U होता है प्रारंभिक वेग, v होता है अंतिम वेग, अंतिम वेग, t यहां पर समय होता है, s होता है विस्थापन, s विस्थापन होता है और a होता है acceleration, त्वरण होता है दोस्तों। तो इन्हीं के बीच में आपस में संबंध होता है और वो जो संबंध होते हैं, गति का पहला समीकरण होता है v बराबर u प्लस ए टी, दूसरा समीकरण होता है s बराबर u t plus half A T square और तीसरा समीकरण होता है v स्क्वायर बराबर u square plus two A S. तो ये हमारे पास में तीन relation होते हैं। इन्हीं के पैरेलल हम घूर्णन गति में समीकरण लिखेंगे। तो प्रारंभिक वेग को घूर्णन गति में ओमेगा नॉट से पुट कर देंगे। यह है प्रारंभिक कोणीय वेग, प्रारंभिक कोणीय वेग जिसको हम ओमेगा नॉट से लिख रहे हैं। ओमेगा हो गया अंतिम कोणीय वेग, अंतिम कोणीय वेग। समय को टी से ही लिखा जाएगा, यह समय है दोस्तों। और विस्थापन को यहां पर थीटा से लिखा जाएगा, विस्थापन को हम थीटा से पुट करेंगे और जो acceleration है वो कोणीय त्वरण यहां पर आ जाएगा, इसको हम अल्फा से पुट करते हैं दोस्तों। तो इन्हीं के सिमिलर ही हमें घूर्णन गति के समीकरण प्राप्त होते हैं। तो इसके अकॉर्डिंग देखिए दोस्तों, ओमेगा बराबर आ जाएगा omega naught plus alpha T दूसरा समीकरण आ जाएगा थीटा बराबर omega naught t plus half alpha t square, और तीसरा समीकरण हमारे पास में आ जाएगा ओमेगा स्क्वायर बराबर omega naught square plus two alpha theta. तो ये हमारे पास में आ चुके हैं घूर्णन गति से संबंधित गति के समीकरण, जो कि आप इन दोनों की तुलना से बेटर तरीके से समझ सकते हैं, इजी वे में आप इन्हें समझ सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में आपने देखा, सर्वप्रथम तो आपने देखा रेखीय त्वरण तथा कोणीय त्वरण में संबंध, फिर उसके पश्चात आपने देखा है दृढ़ पिंड के लिए घूर्णन गति के समीकरण। मुझे उम्मीद है आप लोगों को ये वीडियो अच्छे से समझ में आया होगा। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद दोस्तों।